ये मैंने बनाया है एकदम परफेक्ट जालीदार dhokla. इस ढोकले को बनाने के लिए मैंने बहुत ही इंपॉर्टेंट कुछ चीज़ें बताई हैं। अगर आप इन चीज़ों को फॉलो करेंगे तो आपका dhokla भी एकदम परफेक्ट जालीदार बनेगा। तो चलिए रेसिपी को शुरू करते हैं। सबसे पहले हमें यहाँ पर बेसन को प्रॉपर मात्रा में मेज़र करना है। तो मैंने यहाँ पर एक चाय वाला कप लिया है, उसी से ही सारी चीज़ों को मेज़र किया है। तो मैंने एक बाउल में ढाई कप बेसन डाला और उसी कप से ही मैंने आधा कप खट्टा दही डाला, दो चम्मच चीनी और उसी कप से ही मैंने एक कप पानी डाला। सारी चीज़ों को पहले हमें अच्छे से मिक्स कर लेना है जिससे बेसन अच्छे से फिट जाए, बिल्कुल भी गुठली ना रहे। ये देखिए एकदम परफेक्ट तरीके से फिट चुका है। तो इसको कवर करके दस मिनट तक छोड़ देते हैं। तो जब तक हमारा बेसन अच्छे से सेट हो रहा है, हम उस बर्तन को ग्रीस कर लेते हैं जिसमें हमें dhokla स्टीम करना है। यहाँ पर मैंने स्टीमर को भी तैयार होने के लिए रख दिया है। चलिए दस मिनट हो गए हैं, हमारा जो बैटर है वो अच्छे से फूल गया है। अब हमें क्या करना है कि एक बिस्कर की मदद से इसको लगभग पाँच मिनट तक फेंटना है। तो ये इम्पॉर्टेंट स्टेप है। अगर आप बेसन को अच्छे से फेंटेंगे तो dhokla एकदम स्पंजी और परफेक्ट बनेगा। जैसे जैसे ये फेंट रहा है इसका कलर भी चेंज हो रहा है। इसको फेंटने के बाद इसमें मैं नमक डाला स्वाद के हिसाब से, दो चम्मच तेल डाला। सारी चीज़ों को फिर से अच्छे से मिक्स कर लेते हैं बेसन में। सारी चीज़ें मिक्स हो गई हैं, परफेक्ट बैटर बन गया है। आप कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। ढाई कप बेसन में मैंने डेढ़ कप लिक्विड चीज़ें इस्तेमाल की हैं, आधा कप दही और एक कप पानी। अब मैं इसमें डाल रही हूँ एक पैकेट इनो। इनो को हमें बहुत ज़्यादा देर तक इसमें अच्छे से नहीं मिलाना है, बस इतने देर तक इसको ऐसे चलाना है जिससे कि जो इनो है बेसन में अच्छे से मिक्स हो जाए और ज़्यादा फेंटे भी ना। ये देखिए इनो परफेक्ट तरीके से मिक्स हो गया है। तो अब हम ग्रीस किए हुए बर्तन में इस बैटर को ट्रांसफ़र कर देते हैं और इसको पहले थोड़ा सा टैप कर देते हैं जिससे कि कोई एयर बबल्स ना बने और फटाफट से उठाकर इसको स्टीम होने के लिए छोड़ देते हैं। कवर करके लगभग 25 मिनट तक लो फ्लेम पे इसको हम स्टीम करेंगे। 25 मिनट हो गए हैं। चलिए अब हम ढोकले को चेक कर लेते हैं। मैंने इसको बीच में एक बार भी नहीं चेक किया, फाइनल अब मैं चेक कर रही हूँ। चाकू डाला, ये देखिए एकदम परफेक्ट है चाकू, बिल्कुल भी इस पर ढोकले का बैटर नहीं चिपका है। इसका मतलब ये स्टीम हो चुका है। इसको रख देते हैं साइड में और तड़का तैयार करते हैं। तो एक तड़का पैन में थोड़ा सा तेल गरम करेंगे। तेल गरम होते ही इसमें हम डाल देते हैं राई, थोड़े से करी पत्ता, खूब सारी हरी मिर्च। मिर्च आप टेस्ट के हिसाब से डालिए। और सारी चीज़ों को डालने के बाद इसमें मैंने डाल दिया है दो कप पानी। इसको खट्टा करने के लिए मैंने दो नींबू का रस निचोड़ के डाला है। अच्छे से इसको मिलाएंगे। जैसे ही ये अच्छे से मिल जाएगा तो इसमें डालूंगी लगभग तीन से चार चम्मच चीनी। ढोकले की जो मिठास है वो आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कर सकते हैं। इसको हमें अच्छे से हाई फ्लेम पे उबाल लेना है। ये उबल चुका है, फ्लेम हम बंद कर देते हैं। चलिए ढोकले को हम अनमोल्ड करते हैं। ये देखिए थोड़ा सा कितने अच्छे से निकल आया है, एकदम परफेक्ट dhokla बन के तैयार हुआ है। देखिए कितना ज़्यादा स्पंजी है। इसको मैंने प्लेट में ट्रांसफ़र कर लिया है और अब मैं इसके कर रही हूँ बराबर बराबर भाग। जैसे ही ये कट जाएगा तो मैं आपको थोड़ा सा इसको चेक करा देती हूँ निकाल के। देखिए जाली एकदम परफेक्ट बनी है, बिल्कुल बाजार के जैसी। तो बस अब हमें क्या करना है, जो तड़का तैयार किया है वो तड़का इसके ऊपर डाल देना है। वैसे तो मेरे यहाँ इस ढोकले को ऐसे ही तेल में तल के, यानी हल्के से तेल में फ्राई करके खाते हैं, पर आज मैंने थोड़ा सा डिफरेंट बनाया है, मीठा वाला। डाल दिया है हरा धनिया और चेक करके दिखाती हूँ। देखिए परफेक्ट हमारा dhokla बना है, बिल्कुल बाज़ार के जैसा। तो अब आप बिल्कुल बाज़ार से dhokla नहीं लाएं, घर पे ही तैयार करें एकदम परफेक्ट dhokla. आइडिया अच्छा लगा तो कमेंट करके ज़रूर बताना।